नमस्कार, देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का जन्मदिन है। 20 जून को अपना पैंसठवां जन्मदिन मना रही है। राष्ट्रपति का जन्म ओडिशा के रायरंगपुर के क्षेत्र के ऊपरबेड़ा गाँव में हुआ था। जन्मदिन के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर तमाम पक्ष और विपक्ष के नेताओं ने उन्हें बधाई दी है। द्रौपदी मुर्मू जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन भारत की पंद्रहवीं और वर्तमान राष्ट्रपति के रूप में कार्यरत एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं। वह भारतीय जनता पार्टी भाजपा की सदस्य भी रह चुकी है। वह भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुने जाने वाली जनजातीय समुदाय से संबंधित पहली व्यक्ति हैं। मुर्मू प्रतिभा पाटिल के बाद भारत की राष्ट्रपति के रूप में सेवा करने वाली दूसरी महिला हैं। प्रबुद्ध सोसाइटी द्रौपदी मुर्मू को प्रबुद्ध महिला सम्राट से अलंकृत किया है। द्रौपदी मुर्मू द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति। पदस्थ कार्यालय ग्रहण 25 जुलाई 2022। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, जगदीप धनखड़, पूर्वाधिकारी रामनाथ कोविंद, झारखंड की राज्यपाल पद बहाल 18 मई 2015 12 जुलाई 2021। मुख्यमंत्री रघुवर दास, हेमंत सोरेन, पूर्वाधिकारी सैयद अहमद, उत्तराधिकारी रमेश बैस, ओडिशा विधानसभा के सदस्य पद बहाल 2000-2009। पूर्वाधिकारी लक्ष्मण मांझी, उत्तराधिकारी श्यामचरण हंसदा, चुनाव क्षेत्र रायरंगपुर, जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन, आयु पैंसठ, उपरबेड़ा, मयूरभंज, ओडिशा, भारत। राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी। जीवन संगी श्यामचरण मुर्मू। बच्चे शैक्षिकी संबद्धता रमा देवी महिला विश्वविद्यालय भुवनेश्वर। पेशा राजनीतिज्ञ। राष्ट्रपति पद को संभालने वाली ओडिशा की द्वितीय व्यक्ति हैं और देश की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति हैं। मुर्मू भारत की आज़ादी के बाद पैदा होने वाली पहली राष्ट्रपति हैं। दो राष्ट्रपति बनने से पहले उन्होंने 2000 से 2004 के बीच ओडिशा सरकार के मंत्रिमंडल में विभिन्न विभागों में सेवा दी। 2015 से 2021 तक झारखंड के नौवें राज्यपाल के रूप में कार्यभार संभाला। व्यक्तिगत जीवन। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को ओडिशा के मयूरभंज जिले के बैदापोसी गांव में एक संथाल परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम बिरंची नारायण टुड्डू था। उनके दादा और उनके पिता दोनों ही उनके गांव के प्रधान रहे। उन्होंने श्यामचरण मुर्मू से विवाह किया। उनके दो बेटे और एक बेटी हुए। दुर्भाग्यवश दोनों बेटों और उनके पति तीनों की अलग अलग समय पर अकाल मृत्यु हो गई। उनकी पुत्री विवाहिता हैं और भुवनेश्वर में रहती हैं। द्रौपदी मुर्मू ने एक अध्यापिका के रूप में अपना व्यावसायिक जीवन आरंभ किया। उसके बाद धीरे धीरे राजनीति में आ गईं।